नमस्कार दोस्तों, मैं अमन राज आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel StudywithAmanSir पे। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में प्रश्न भारतीय संविधान के प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताएं, इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आइए अब हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। भारतीय संविधान का विशेषता निम्नलिखित है। लिखित तथा विस्तृत संविधान। दोस्तों इसका मतलब यह है कि हमारा जो भारतीय संविधान है उसे लिखा गया है तथा विस्तृत संविधान। दोस्तों इसका मतलब यह है कि हमारा जो भारतीय संविधान है उसमें सभी चीजों को विस्तृत पूर्वक वर्णन किया गया है, चाहे वह मौलिक कर्तव्य हो या मौलिक अधिकार हो या केंद्र तथा राज्य का शक्ति तथा उसका कार्य हो, सभी चीजों को विस्तार पूर्वक बताया गया ताकि बाद में किसी भी प्रकार का दिक्कत ना हो। लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना। दोस्तों हमारा संविधान एक ऐसे सरकार का स्थापना करना चाहता है जो लोकतांत्रिक हो। इसका मतलब यह है कि यहाँ की जनता को यह अधिकार दिया जाता है कि वह अपने सरकार का चुनाव स्वयं करे। संघात्मक व्यवस्था। दोस्तों इसका मतलब यह है कि जो हमारा जो सरकार है, यानी जो भारत का जो सरकार है, वह दो भागों में बांटा गया है। पहला केंद्र तथा दूसरा राज्य। इसे दो भागों में बांटा गया तथा दोनों का अपना अपना शक्ति तथा अधिकार है और ये दोनों मिलकर सरकार चलाता है। स्वतंत्र तथा निष्पक्ष न्यायपालिका। दोस्तों इसका मतलब यह है कि हमारा संविधान एक ऐसे न्यायपालिका का स्थापना करना चाहता है जो स्वतंत्र तथा निष्पक्ष हो। स्वतंत्र यानी उस पर किसी भी प्रकार का दबाव ना हो, चाहे वह विधायिका हो या कार्यपालिका हो। उसे स्वतंत्र रखा गया है ताकि वह निष्पक्ष यानी किसी के साथ में बिना भेदभाव किए स्वतंत्र रूप से न्याय कर सके। धर्मनिरपेक्ष राज्य। दोस्तों इसका मतलब यह है कि हमारा संविधान भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित करता है। इसका मतलब यह है कि भारत का कोई अपना धर्म नहीं होगा। भारत के अंदर जितने भी धर्म के लोग रहते हैं सभी को एक समान माना जाएगा तथा कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को अपना सकता है तथा अपने धर्म का प्रचार कर सकता है। सभी व्यक्ति को यह अधिकार है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। दोस्तों सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार से हमारा मतलब यह है कि हमारे देश भारत के अंदर जितने भी लोग हैं जिनका उम्र 18 वर्ष या इससे ज्यादा है, उन सभी व्यक्ति को वयस्क माना जाएगा तथा इन सभी को मत देने का अधिकार प्राप्त है। मौलिक अधिकार। दोस्तों हमारा भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों के मौलिक अधिकार का भी व्यवस्था किया गया। मौलिक अधिकार वह अधिकार होता है जो प्रत्येक व्यक्ति को उसका राज्य प्रदान करता है तथा जिसकी सहायता से वह अपना सर्वांगीण विकास करता है या अपने व्यक्तित्व का विकास करता है। जैसे स्वतंत्रता, समानता।
संपत्ति। मौलिक कर्तव्य। दोस्तों, हमारे संविधान में मौलिक अधिकार के साथ साथ मौलिक कर्तव्य के बारे में भी बताया गया है। मौलिक कर्तव्य एक ऐसा बुनियादी कर्तव्य होता है जो प्रत्येक व्यक्ति अपने समाज, अपना विकास तथा देश के विकास के लिए जरूर करता है। मौलिक कर्तव्य, व्यक्ति के कुछ मौलिक कर्तव्य है, जैसे अपने राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करना, अपने संविधान का पालन करना। दोस्तों, इसके अलावा भी कुछ अन्य विशेषताएं जैसे एकल नागरिकता, कठोर तथा लचीला संविधान। एकल नागरिकता, भारतीय संविधान भारत के नागरिक को एकल नागरिकता प्रदान करता है। इसका अर्थ यह है कि भारत का नागरिक सिर्फ भारत का ही नागरिक होता है, वह किसी भी अन्य देश का नागरिक नहीं हो सकता है। यदि कोई भारतीय नागरिक किसी अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करता है तो जिस समय वह अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करता है ठीक उसी समय से वह भारत का नागरिक नहीं रहता है। दोस्तों, दूसरे शब्दों में हम लोग यह कर सकते हैं कि भारत का, भारत में एकल नागरिकता का व्यवस्था है। यदि कोई भारत का नागरिक है तो वह सिर्फ भारत का ही नागरिक होगा, अन्य देश का नागरिक नहीं रहेगा। जिस समय वह दूसरे देश का नागरिकता ग्रहण करेगा उसी समय से वह भारत का नागरिक नहीं कहलाएगा। दूसरा है कठोर तथा लचीला संविधान। दोस्तों, भारतीय संविधान के लचीले होने का अर्थ यह है कि भारतीय संविधान के कुछ प्रावधान ऐसे हैं जिन्हें भारतीय संसद साधारण बहुमत के माध्यम से संशोधित कर सकती है। उदाहरण के लिए राज्यों के नाम, उनकी सीमा आदि। दोस्तों, आइए अब हम लोग इसे विस्तारपूर्वक समझते हैं। लिखित तथा विस्तृत संविधान। हमारे देश भारत का संविधान लिखित है। यह लिखित होने के साथ साथ विस्तृत भी है। इसका मतलब यह है कि इसमें सभी बातों को विस्तार पूर्वक बताया गया है। हमारा संविधान विश्व के अन्य देशों के संविधान से बड़ा संविधान है। 1950 के संविधान में उनचालीस धाराएं थी, इसमें लगभग 80 संशोधन किए जा चुके हैं। दोस्तों, इसका मतलब है कि जब भारतीय संविधान जब बना तो उस समय 1950 में जब बना तो उस समय उनचालीस धाराएं थी, इसमें लगभग 80 संशोधन किए जा चुके हैं। लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना। हमारे भारतीय संविधान की एक विशेषता यह भी है कि हमारा संविधान एक लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना का बात करता है। इसका मतलब यह है कि यहाँ जनता को यह अधिकार दिया जाता है कि वह अपनी सरकार का चुनाव स्वयं करे। इसके साथ ही सभी व्यक्ति को मतदान करने का अधिकार दिया जाता है और चुनाव लड़ने का अधिकार दिया जाता है। इस प्रकार यहाँ एक ऐसी सरकार का गठन किया जाता है जो प्रतिनिधियों के माध्यम से चलाई जाती है।
संघात्मक व्यवस्था। हमारे संविधान की एक अन्य विशेषता यह भी है कि हमारे यहाँ संघात्मक सरकार की व्यवस्था है। संघात्मक सरकार का अर्थ यह है कि शासन का प्रबंध केंद्र तथा राज्य दो स्तर पर होगा। संघात्मक सरकार की शक्तियों का वर्णन हमारे संविधान में मिलता है, जिसके आधार पर दोनों सरकार संघीय ढांचे के अंतर्गत कार्य करती है। स्वतंत्र तथा निष्पक्ष न्यायपालिका। हमारे देश भारत में स्वतंत्र तथा निष्पक्ष न्यायपालिका का स्थापना किया गया है, ताकि वह कार्यपालिका और विधायिका के दबाव में न आकर स्वतंत्र तथा निष्पक्ष रूप से निर्णय ले सके। संविधान में इसके कार्यों और शक्तियों का विस्तृत पूर्वक वर्णन किया गया है। स्वतंत्र तथा निष्पक्ष न्यायपालिका, दोस्तों इसका मतलब यह है कि हमारा जो संविधान है वह स्वतंत्र तथा निष्पक्ष न्यायपालिका के गठन का बात करता है। वह नहीं चाहता है कि हमारा जो न्यायपालिका है उसके ऊपर किसी भी प्रकार का दबाव हो और वह उस दबाव में आकर कोई भी निर्णय ले, इसलिए वह न्यायपालिका को स्वतंत्र तथा निष्पक्ष का बात करता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य। हमारा संविधान भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित करता है। इसका अर्थ यह है कि हमारे देश भारत का कोई एक व्यक्तिगत धर्म नहीं होगा और नहीं उसका किसी विशेष धर्म के साथ में लगाव होगा। यहाँ सभी धर्मों का समान अधिकार होगा। यहाँ पर रहने वाले सभी व्यक्ति को धर्म के मामले में पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त होगी। धर्म के नाम पर किसी के साथ भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को अपना सकता है तथा अपने धर्म का शांतिपूर्वक प्रचार कर सकता है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। सभी नागरिकों को मत देने का अधिकार है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का अर्थ यह है कि बिना किसी भेदभाव के यहाँ पर रहने वाले सभी वयस्क नागरिक को मत देने का अधिकार प्राप्त है। जिस व्यक्ति का आयु 18 वर्ष या उससे अधिक होता है उसे वयस्क माना जाता है तथा उसे मत देने का अधिकार प्राप्त होता है। दोस्तों इसका मतलब यह है कि यदि हमारा जो देश भारत है उसके अंदर जितने भी 18 वर्ष या उससे अधिक उम्र के व्यक्ति हैं उन सभी को वयस्क माना जाएगा और उन सभी को मताधिकार करने का अधिकार है। हमारे भारतीय संविधान में नागरिकों के मौलिक अधिकार के बारे में भी बताया गया है, जो सभी व्यक्ति को एक विशेष अधिकार प्रदान करता है। मौलिक अधिकार वह अधिकार होता है जो प्रत्येक व्यक्ति को अपने व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक होता है तथा उसे अपने राज्य द्वारा प्रदान किए जाता है। मौलिक कर्तव्य। हमारे संविधान में मौलिक अधिकार के साथ साथ नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों के बारे में भी बताया गया है। मौलिक कर्तव्य एक ऐसा बुनियादी कर्तव्य है जो प्रत्येक व्यक्ति को अपना विकास, समाज का विकास तथा देश के विकास के लिए जरूर करना चाहिए। जैसे संविधान का पालन करना, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करना आदि। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।